नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel airforce exam paper में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग airforce y group के लिए रागा के प्रैक्टिस सेट को यहाँ पर सॉल्व करेंगे और ये आज का प्रैक्टिस सेट नंबर 19 है। अगर आपने इससे पहले के प्रैक्टिस सेट सॉल्व नहीं किए हैं तो आप लोग उनको सॉल्व कर लीजिएगा, उनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों, अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए तो इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगी और उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस मॉक टेस्ट को। देखिए दोस्तों, प्रश्न नंबर एक, बिहार का गांधी किसे कहा जाता है? दोस्तों आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, श्री कृष्ण सिंह, जगजीवन राम, अनुग्रह नारायण सिंह, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आपसे पूछा गया है कि बिहार का गांधी किसे कहा जाता है, तो इसका जो आपका राइट आंसर होगा ये क्या होगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं इन्हें क्या कहा जाता है? बिहार का गांधी कहा जाता है। फिर इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे प्रश्न नंबर दो के बारे में। तो दो नंबर दोस्तों आपसे प्रश्न क्या लिखा हुआ है कि कारगिल विजय दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? पंद्रह मार्च, पाँच मई, छब्बीस जुलाई, तेईस जून। तो कारगिल विजय दिवस के बारे में बात की गई है तो छब्बीस जुलाई आपका दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक है, छब्बीस जुलाई। आगे बात करेंगे यहाँ पर प्रश्न नंबर तीन के बारे में। तो तीन नंबर आपका यहाँ पर क्या है? विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? टोकोफेरॉल, रेटिनॉल, पायरिडॉक्सिन या कैल्सीफेरॉल। तो विटामिन ई की बात की गई है तो कौन सा है? टोकोफेरॉल। ठीक है, टोकोफेरॉल जो दोस्तों आपका यहाँ पर है ये विटामिन ई का रासायनिक नाम है। फिर इसके बाद आपको समझना है प्रश्न नंबर चार, देखिएगा यहाँ पर, अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया? अनुच्छेद पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी वाला सत्रह। जो भी प्रश्न आपको याद ना हो आप लोग यहाँ पर उसको याद कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देखिएगा पाँच नंबर प्रश्न आपके लिए है, मयूर सिंहासन को किसने बनवाया था? बाबर ने, जहांगीर ने, अकबर ने या शाहजहां ने? तो किसने बनवाया था? शाहजहां ने। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी वाला राइट आंसर होगा। ठीक है, शाहजहां।
आगे बात करते हैं प्रश्न नंबर छः के बारे में। तो छः नंबर आपका है the struggle is my life किसकी आत्मकथा है? The struggle is my life किसकी आत्मकथा है? Nelson Mandela, Hitler, Mussolini, Subhash Chandra Bose. तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, नेल्सन मंडेला की आत्मकथा है the struggle is my life. यहाँ पर देखिएगा प्रश्न नंबर सात लिखा है कथकली नृत्य का संबंध किस राज्य से है? कहने का मतलब है कथकली जो है वो कहाँ का नृत्य है? तो केरल का है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी वाला राइट आंसर होगा। क्या होगा? केरल। यहाँ पर देखिए क्रिकेट खेल का जन्मदाता किस देश को माना जाता है? फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड या ब्राज़ील। तो कौन सा देश है? इंग्लैंड, ठीक है। इंग्लैंड को क्रिकेट देश, क्रिकेट खेल जो है उसका जन्मदाता माना जाता है। आगे बात करेंगे हम लोग प्रश्न नंबर नौ के बारे में। तो चलिए समझते हैं यहाँ पर नौ नंबर को। किसी संख्या का एक बटा दो कामा एक बटा तीन तथा एक बटा चार भाग का योग उस संख्या के मान से और बारह अधिक है तो वह संख्या क्या पूछा गया, वह संख्या है। देखिएगा किसी संख्या का एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटे चार भाग का योग उस संख्या के मान से बारह अधिक है। तो यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे बताइएगा, यहाँ पर आपको यहाँ पर क्या करना है। तो देखिए अगर आप चाहें तो एक काम कर सकते हैं, इन सभी का एलसीएम निकाल लीजिएगा और वही संख्या आप मान सकते हैं। लेकिन लेकिन यहाँ पर एक काम करेंगे, हम संख्या मान लेंगे एक्स, ठीक है। हमने संख्या मान ली एक्स। अगर आपकी संख्या एक्स है तो ये जितने आपके भाग है ना, इनका टोटल कितना होगा? तो इनका दोस्तों आपका टोटल हो जाएगा एक बटा दो एक्स प्लस एक बटा तीन एक्स प्लस एक बटे चार एक्स, ये आपका हो जाएगा, ठीक है, एक बटे चार एक्स। और यह है कितना, इसका योग जो है इस संख्या के मान से बारह ज़्यादा है, संख्या से बारह अधिक है। ये कैसा है, ये संख्या से बारह अधिक है। तो आपका समीकरण कुछ इस प्रकार से बन जाएगा, ठीक है। इनका एलसीएम लेंगे आपका आएगा बारह। देखिए दो छंग बारह आपका आएगा छः एक्स, तीन चौका बारह आपका आएगा चार एक्स, चार तिया बार आपका आएगा तीन एक्स बराबर एक्स प्लस बारह। तो कुल मिलाकर आपका इतना हुआ ना। आगे देखिए छः चार दस तीन तेरह, तो आपका हुआ तेरह एक्स अपान में आपका बारह बराबर एक्स प्लस बारह। इतना करने के बाद आप इसमें गुणा करेंगे तो आपका आएगा यहाँ पर निकल के तेरह एक्स बराबर बारह एक्स प्लस बारह की बारह में गुणा करेंगे एक सौ चवालीस। तो एक्स कितना दोस्तों आपका यहाँ पर आ गया एक सौ चवालीस। तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए वाला राइट आंसर होगा, ठीक है। कितना होगा एक सौ चवालीस। अगर आप लोगों ने कॉपी कलम को ना निकाला हो तो आप लोग कॉपी कलम को निकाल लीजिएगा।
देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक कार्य को करता है अट्ठारह दिन में और बी उसी कार्य को ए द्वारा लिए गए समय का आधे समय में करता है। देखिए ए काम करता है अठारह दिन में, तो बी क्या करता है, बी जो है ये ए द्वारा लिए गए समय के आधे समय में, ए अठारह दिन में तो बी नौ दिन में। कहने का मतलब सिर्फ ये है, ठीक है। सबसे पहला काम क्या होता है, एलसीएम निकालेंगे, कितना आपका आएगा, अठारह आएगा। अट्ठारह एक अठारह तो एक बार गया, और यहाँ पर दोस्तों आपका जाएगा नौ दूना अठारह, ये दो बार जाएगा। ये आपका होता है टोटल वर्क, ये आपका होता है एफिशिएंसी। बात करते हैं यहाँ पर कि दोनों एक साथ एक दिन में उस कार्य का कितना भाग करेंगे, दोनों एक साथ उस कार्य का कितना भाग करेंगे। देखिए आपसे पूछा गया है एक दिन में कितना काम करेंगे, ये दोनों मिलकर एक दिन में तीन काम करते हैं। कितना काम करते हैं, तीन काम, एक काम ए दो काम बी, तो कितना तीन काम करेंगे, कितने में से, अठारह में से, तो कितना हुआ एक बटा छः, तो एक बटा छः काम करेंगे। और ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी वाला बिल्कुल राइट आंसर होगा, एक बटा छः। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे हम लोग ग्यारह नंबर के बारे में। प्रश्न आपका कह रहा है कि tan theta plus cot theta बराबर पाँच हो तो टेन की power four theta plus cot की पावर फोर थीटा ज्ञात कीजिए। अगर दोस्तों आप लोग यहाँ पर एक काम कर लें, क्या करें देखिएगा, आपको ये तो पता है कि जो आपका यहाँ पर टेन थीटा होता है ना, या दोस्तों आपको ये पता है जो आपका एक कॉट थीटा होता है, कॉट कॉट थीटा ये आपका होता है बराबर वन अपान टेन थीटा, ठीक है, ये आपको पता है ना। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर, तो जो आपका सवाल है ना, सवाल जो आपका है यहाँ पर इसको नोट करते हैं हम लोग। तो ये वाला सवाल आपका है कि टेन थीटा और प्लस जो आपका कॉट, इसको आप लिख सकते हैं वन अपान टेन थीटा, और ये आपको रखा है, ठीक है, ये आपको रखा है कितना पाँच, आपको लाना है ये। तो ये लाने के लिए आप क्या करना पड़ेगा, आप कर देंगे इसका दोनों तरफ स्क्वायर, इधर भी स्क्वायर इधर भी स्क्वायर, तो आपका हो जाएगा यहाँ पर tan square theta plus one upon tan square theta, ठीक है, और प्लस, और देखिए इसमें हो जाएगा दो गुणा टेन थीटा गुणा वन अपान टेन थीटा, मतलब मिला के आपका हुआ दो बराबर आपका हुआ पच्चीस। तो यहाँ से आपका कितना, आपका यहाँ से हुआ tan square theta plus one upon tan square theta और बराबर कितना आपका हुआ, ये आपका हुआ बराबर तेईस। तो पहले तो आपका इतना हुआ, ठीक है। इतना होने के बाद आप क्या करेंगे, इसमें भी आप कर देंगे स्क्वायर, यहाँ पर भी यहाँ पर भी। आगे देखिए यहाँ पर स्टेप लिखेंगे इसका, तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा टेन की पावर चार थीटा प्लस वन अपान टेन की पावर चार थीटा प्लस दो, ठीक है, बराबर कितना होगा, तेईस का कितना होता है, तेईस का होता है वर्ग कितना होता है पाँच सौ उनतीस, पाँच सौ उनतीस इतना आपका हो जाएगा। और ये दोस्तों आपका बना टेन की power four theta plus one upon tan की पावर फोर थीटा बराबर कितना आपका बना, ये आपका बना है पाँच सौ सत्ताईस, कितना बना पाँच सौ सत्ताईस, ठीक है। तो आपका दोस्तों यहाँ पर सी वाला राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो आपका वन अपान ये है ना, ये आपका होता है कॉट की पावर फोर, ठीक है, तो इसलिए आपका क्या हो जाएगा पाँच सौ सत्ताईस बिल्कुल करेक्ट आंसर।
आगे बात करेंगे प्रश्न नंबर बारह के बारे में, तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे बारह नंबर को देखिएगा, माता और पुत्री की आयु का योग छप्पन वर्ष है। चार वर्ष के बाद माता की आयु पुत्री की आयु से तीन गुनी है, उसकी पुत्री की आयु क्या है। तो देखिएगा आप लोग यहाँ पर कि आपका सवाल कैसे सॉल्व होने वाला है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर। तो देखिएगा आप लोग यहाँ पर, अगर आप लोग यहाँ पर एक काम करेंगे, माता और पुत्री की बात की गई, ठीक है, तो अगर आप लोग माता की आयु मान लेंगे एक्स वर्ष, देखिएगा माता की मान लेंगे एक्स वर्ष और पुत्री की आयु मान लेंगे वाई वर्ष, पुत्री की आयु वाई वर्ष मान लेंगे, तो माता और पुत्री की आयु का योग कितना है, छप्पन वर्ष है। तो इसका मतलब एक्स प्लस वाई आपका हो गया छप्पन। फिर कह रहा है कि चार वर्ष के बाद माता की आयु पुत्री की आयु से तीन गुनी हो जाती है। अब देखिए चार वर्ष बाद तो माता की आयु हो जाएगी एक्स प्लस चार और पुत्री की हो जाएगी वाई प्लस चार। और सवाल करा है कि चार वर्ष बाद माता की आयु पुत्री की आयु से तीन गुनी है। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, चार वर्ष बाद माता की आयु ये हो गई और पुत्री की आयु कौन से वाई प्लस चार हो गए, और जो माता की आयु जो है ये पुत्री की आयु से तीन गुना है, ये सवाल कह रहा है आपसे। तो बस इतना जब आपसे कह रहा है तो इसको हल कर लेते हैं फटाफट से हम लोग। तो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स प्लस का आपका चार बराबर तीन बाई प्लस का आपका हो गया बारह, आपका हो गया एक्स माइनस और कितना हो गया तीन बाई बराबर, ठीक है, एक्स माइनस तीन बाई बराबर और ठीक है इतना। या एक काम करें आप लोग यहाँ पर, आपसे सवाल में पूछा गया पुत्री की आयु, तो आप यहाँ से एक्स का मान निकाल लें, कितना आपका हो जाएगा, आपका हो जाएगा तीन बाई प्लस बारह और माइनस का कर देंगे चार, तो आपका हो जाएगा एक्स कितना हो जाएगा तीन बाई प्लस का आठ, तीन बाई प्लस का आपका आठ आ गया ना। अब आप एक काम यहाँ पर करें, यहाँ पर बाई की जगह पर, ठीक है, एक्स की जगह पर रख देंगे हम लोग तीन बाई माइनस तीन बाई प्लस आठ। देखिए कहाँ पर रखते हैं हम लोग, हम लोग इसको उठाएंगे इधर, ठीक है, यहाँ से इसको साफ करना है थोड़ा, और अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे। देखिए यहाँ पर आप क्या मैंने आपको बताया कि इस वाले को आप लाएंगे उठा के यहाँ पर, और एक्स की जगह आप रखेंगे तीन बाई प्लस का आठ प्लस का बाई बराबर कितना है छप्पन आपका लिखा है, तो चार वाई बराबर कितना हो गया छप्पन माइनस का हो गया आठ, तो फोर बाई कितना आपका हो गया, कितना हो गया अड़तालीस, इतना आपका हो गया यहाँ पर। यहाँ पर आप देखेंगे चार से काटेंगे, ठीक है, आपका जाएगा सोलह बार बारह, ठीक है, बारह चौक अड़तालीस, तो आपका बारह आ गया ना, तो आपका बारह वर्ष बिल्कुल राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका यहाँ पर ए वाला बन जाएगा, ठीक है, बारह वर्ष बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर। देखिए दोस्तों सवाल नंबर तेरह, यदि एक वृत्त की त्रिज्या को छः परसेंट वृद्धि की जाए तो उसके क्षेत्रफल में वृद्धि कितनी हो जाएगी।
तो देखिए यहाँ पर हम लोग इस सवाल को कैसे सॉल्व करने वाले हैं। जब भी आपके सामने इस टाइप का सवाल आ जाए जहाँ पर आपको क्षेत्रफल में वृद्धि बतानी हो, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आप सूत्र लगाएंगे यहाँ पर x प्लस वाई और plus x y upon hundred, और ये दोस्तों जितना आपका आएगा वही आपकी हो जाएगी परसेंट में वृद्धि, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर कह रहा है छः परसेंट की वृद्धि करेंगे, तो यहाँ पर x की जगह पर छः लिखेंगे और y की जगह पर छः लिखेंगे, ठीक है। तो छः प्लस छः इंटू छः इंटू छः लिखेंगे और अपान में कर देंगे यहाँ पर सौ, ठीक है। देखिए बारह प्लस और देखिए छः की गुणा छः में करेंगे, सिक्स सिक्स कितना होता है, थर्टी सिक्स होता है, और बटा में कर देंगे यहाँ पर दोस्तों सौ। इसके बाद आपके दो जीरो कैंसिल होंगे, यहाँ पर आएगा आपका आएगा बारह पॉइंट तीन छः परसेंट, ठीक है। तो बारह पॉइंट तीन छः परसेंट आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। और ऑप्शन की बात करेंगे यहाँ पर तो आपका यहाँ पर डी वाला बन जाएगा, ठीक है, बारह पॉइंट तीन छः परसेंट। फिर इसके बाद हम देखेंगे सवाल नंबर चौदह। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका सवाल कैसे सॉल्व होने वाला है। स्थिर गति से चल रही रेलगाड़ी छियानवे मीटर लंबे प्लेटफार्म को बारह सेकेंड में और दूसरे एक सौ इकतालीस मीटर लंबे प्लेटफार्म को पंद्रह सेकेंड में पार करती है। रेलगाड़ी की लंबाई और गति बताइए। देखिए रेलगाड़ी की लंबाई आपको बतानी है। यहाँ पर आप लोग मान लेंगे रेलगाड़ी की लंबाई आपने मान ली एक्स, ठीक है, एक्स मीटर आप मान लेंगे। यहाँ पर कह रहा है स्थिर गति से चल रही रेलगाड़ी छियानवे मीटर लंबे प्लेटफार्म को बारह सेकेंड में पार करती है, पहली बात। तो यहाँ पर आपने देखा है कि ये पार कर लेते, ठीक है। और दूसरे में क्या रखा है कि दूसरे एक सौ इकतालीस मीटर लंबे प्लेटफार्म को पंद्रह सेकेंड में पार करती है। दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात तो क्लियर है कि रेलगाड़ी की जो आपकी चाल है ना, स्पीड, रेलगाड़ी की स्पीड बराबर रहेगी, क्योंकि जितना उसने पहले वाले प्लेटफार्म को पार किया वहाँ पर भी उसकी उस स्पीड उतनी रहेगी, और जब उसने दूसरे वाले प्लेटफार्म को पार किया तो भी आपकी स्पीड बराबर रहेगी। तो आपकी स्पीड बराबर रहेगी, ठीक है। देखिए चाल होता है दूरी बटा समय, क्या होता है, दूरी बटा समय। तो पहले वाले के दोस्तों बात करेंगे दूरी के बारे में, तो पहले वाले कंडीशन क्या लगेगी यहाँ पर, ये देखिएगा छियानवे मीटर क्या है लंबा प्लेटफार्म है, बारह सेकेंड समय लगता है, और रेलगाड़ी की लंबाई एक्स मीटर है। तो कुल मिलाकर आपका देखिए दूरी कितनी हो गई, तो दूरी आपकी हो जाएगी रेलगाड़ी की लंबाई और प्लस प्लेटफार्म की लंबाई, और बटा में समय, समय लगता है बारह सेकेंड का, तो बारह हो गया और बराबर। फिर आप आगे देखेंगे तो आगे आपका प्लेटफार्म है एक सौ इकतालीस मीटर लंबा, तो यहाँ पर आपकी दूरी होगी एक्स प्लस एक सौ इकतालीस और बटा में अब आपका समय लगता है पंद्रह सेकेंड का, तो आप बटा में कर देंगे पंद्रह। बस आपको इतना सा काम करना है, तीन चौका बारह और तीन पंचे पंद्रह, गुणा करेंगे पाँच एक्स आपका आएगा, ठीक, कैंची गुणा करेंगे इस तरीके से, तो पाँच एक्स प्लस का देखिएगा और छियानवे पंचे आप करना है तो कितना होगा, पाँच छक्का तीस का जीरो हासिल लगा तीन, नौ पना पैंतालीस तीन कितना हुआ अड़तालीस, और बराबर यहाँ पर आपका हुआ चार एक्स प्लस और एक सौ इकतालीस चौका करेंगे, देखिए चार एक चार, चार और चलो कितना छप्पन, ठीक है। तो इतना आपका बना यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ से आप एक्स निकालें कितना आपका आएगा, आपका आएगा पाँच सौ चौंसठ माइनस चार सौ अस्सी, तो कितना बचेगा आपका, ये आपका दोस्तों बचेगा देखिएगा चौरासी। तो एक्स निकल के दोस्तों आपका आ गया चौरासी, तो इसका मतलब है रेलगाड़ी की लंबाई आपके आ गई चौरासी मीटर। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर आपके ये दो गलत हो गए, ठीक है। तो तीसरा या चौथा में से कोई एक आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, कौन सा है हमें नहीं मालूम है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, हमें रेलगाड़ी की चाल भी पता करनी है। देखिए आपको रेलगाड़ी की चाल पता करनी है ना, तो आप लोग इस वाले को देखकर आप चाल निकाल सकते हैं ना, इस वाले को देखकर देखिएगा एक्स प्लस छियानवे बटा बारह, आप एक्स की जगह पर मान रख देंगे और आपकी चाल निकल के आ जाएगी। तो इतनी बात अगर आप समझ गए हो यहाँ से, तो मैं यहाँ से दोस्तों इसको हटा रहा हूँ अब, ठीक है। इतनी बात आपकी समझ में आ गई होगी। देखिए यहाँ से यहाँ पर आप देखेंगे तो अब आप लोग यहाँ पर समझ जाएंगे। देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से आप समझिए। यहाँ पर आपकी चाल आ गई है एक्स प्लस छियानवे बटे बारह, एक्स का मान आपका एट्टी फोर और प्लस छियानवे बटा बारह, इतना आपका हो गया। ये दोस्तों आपका कितना होगा, ये आपका कितना हो गया छः चार दस का जीरो हासिल लगा एक और नौ आठ सत्रह एक अठारह बटा में आपका आ गया बारह, तो इतना आपका आ गया मीटर प्रति सेकेंड। और इसको आपको चेंज करना किसमें है, किलोमीटर प्रति घंटा में, तो आप इस वाले में कर देंगे अठारह बटे पाँच से गुणा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बारह पंचे साठ हो गया और साठ तिया आपका हो गया एक सौ अस्सी, तो अठारह तिया आपका आ गया चौवन, तो आपका आ गया चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। चौरासी मीटर रेलगाड़ी की लंबाई, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा इसकी गति, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। आगे समझते हैं हम लोग यहाँ पर प्रश्न नंबर पंद्रह को। यहाँ पर आप लोग देखिएगा, सवाल कह रहा है कि यदि लागत मूल्य विक्रय मूल्य का पचानवे परसेंट है तो लाभ परसेंट ज्ञात कीजिए। लागत मूल्य लाभ विक्रय मूल्य का पचानवे परसेंट है। देखिए विक्रय मूल्य अगर आपने मान लिया सौ रुपये है, मान लीजिए आपने सौ मान लिया विक्रय मूल्य, तो लागत मूल्य जो आपका क्रय मूल्य है ना सी पी, ये कितना है, विक्रय मूल्य का पचानवे परसेंट, मतलब सौ का कितना है पचानवे परसेंट, और इसका मतलब कितना हुआ, इसका मतलब हुआ कितना है पचानवे है। तो आपको यहाँ बताना क्या है, आपको बताना है तो लाभ का परसेंटेज ज्ञात कीजिए। अब आप बताइएगा, आपने कोई चीज़ पचानवे की खरीदी और सौ की बेच दी, तो यहाँ से यहाँ तक आपको पाँच रुपये का प्रॉफिट हो गया। आपको निकालना है प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, profit upon C P into hundred, ये आपका होता है सूत्र। प्रॉफिट आपको पाँच का हुआ, किस पर हुआ पचानवे पर, गुणा कर देंगे यहाँ पर सौ से। इसको हम लोग कर लेंगे सॉल्व, हमारा आंसर निकल के आएगा पाँच इक्यावन पाँच आपका जाएगा उन्नीस बार, और उन्नीस काटेंगे उन्नीस चौक छिहत्तर, उन्नीस पना पचानवे कितना बचा पाँच, लगाया पाँच बार जीरो पचास हो गया, उन्नीस से सत्तावन नहीं उन्नीस दूना बावन, ठीक है, उन्नीस दूना अड़तीस, तो आपका इस तरीके से आएगा पाँच पॉइंट दो छः, ठीक है। तो लाभ परसेंट आपका निकल के आ गया पाँच पॉइंट दो छः परसेंट, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर सवाल को सॉल्व कर सकते हैं।
आगे आप लोग देखिएगा यहाँ पर सोलह नंबर सवाल आपके लिए आ चुका है और यहाँ पर सवाल कह रहा है कि शब्दकोश के हिसाब से निम्न को कैसे व्यवस्थित किया जाएगा। अब यहाँ पर आपको बता रहा है कि इनमें से कौन सा आपका जो बनेगा वो बिल्कुल शब्दकोश जो आता है आपका आता है वर्णमाला, मतलब एक तरफ से अल्फ़ाबेटिकल अगर आप इसको लगाएंगे तो कैसे लगेगा। आपको सब कहीं दिख रहा है ए सी ए सी ए सी, आपको सब कहीं यहाँ पर दिख रहा है। सी के बाद पहले कौन सा आएगा तो ए वाला पहले आएगा, यहाँ पर ए वाला है और यहाँ पर ए वाला है। बात करेंगे ए के बाद कौन सा है आपका, यहाँ पर है डी, यहाँ पर है आर, तो डी वाला नंबर एक पर आएगा, ये नंबर दो पर आएगा। तो देखिए पहले आपका आएगा चार वाला और फिर आपका आएगा एक वाला। हमें यहाँ पर दिख रहा है तो हमारा यही करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग बिल्कुल आसान तरीके से हमने मात्र दो को देखा है और सवाल को यहाँ पर सॉल्व कर दिया है। इस तरीके से आप लोग भी सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे प्रश्न नंबर सत्रह के बारे में। यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है गलत कौन सा है, आपको बताना है गलत पद कौन सा है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग निकाल देते हैं कि गलत पद हमारा कौन सा यहाँ पर हो रहा है। दस, चौदह, अट्ठाईस, बत्तीस, चौंसठ, अड़सठ, एक सौ बत्तीस। देखिए आपका लिखा है दस, फिर आपका लिखा है चौदह, अट्ठाईस, बत्तीस, चौंसठ, अड़सठ, एक सौ बत्तीस। यहाँ पर देखेंगे, देखिए दस से आपके चौदह पर, ठीक है, दस से आप कहाँ पर गए, चौदह पर गए। तो दस में आपने क्या किया, चार जोड़ दिए, चौदह हो गया। और चौदह से आप गए अट्ठाईस पर, तो आपने चौदह का डबल कर दिया, हो गया अट्ठाईस। अट्ठाईस से बत्तीस पर गए, अट्ठाईस चार कितना बत्तीस हुआ, और बत्तीस का आपने यहाँ पर कर दिया डबल, कितना हो गया चौंसठ, ठीक है, बिल्कुल सही है चौंसठ। और यहाँ पर देखिए आपने चार यहाँ पर जोड़े, आपका हो गया अड़सठ, और यहाँ पर कितना कर दिया आपने, यहाँ पर कर दिया दो गुना। अड़सठ का दो गुना कितना होता है देखिएगा यहाँ पर आठ दूना सोलह का छः यहाँ से लगा एक, छः दूना बारह तेरह, कितना एक सौ छत्तीस, यहाँ पर है कितना एक सौ बत्तीस। तो एक सौ बत्तीस की जगह पर आपका एक सौ छत्तीस होना चाहिए। तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी वाला बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। गलत संख्या क्या है एक सौ बत्तीस। आगे हम लोग यहाँ पर बात करेंगे प्रश्न नंबर अठारह के बारे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके लिए यहाँ पर जो प्लस माइनस वाला सवाल आ गया, इस सवाल को आप लोग अपने आप सॉल्व कर लेंगे और इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बता देंगे। आगे हम लोग सवाल को देखेंगे, सवाल नंबर उन्नीस आपके सामने यहाँ पर है और सवाल में कहा गया है कि ए सी का पिता है, डी बी का बेटा है, ई ए का भाई है और यदि सी डी की बहन है तो ई बी का ई से क्या रिश्ता है। यहाँ पर आपको रिश्ता बताना है। देखिएगा ए सी का पिता है, सी है ये, और सी का पिता कौन है, ए, ठीक है, ये सी का पिता है। अगर डी बी का बेटा है, डी बी का बेटा है, डी बी हमें कहीं नहीं बताया गया है, छोड़ दीजिए इसको। आगे देखिए ई ए का भाई है, ए का भाई कौन है, ई, ई ए का भाई है, ठीक है। तो इतना हो गया आपका यहाँ पर, ये हो गया एक भाई, ठीक है। आगे देखिए इसके बाद, इसके बाद आपसे क्या रखा है, यदि सी डी की बहन है, यदि सी जो है वो डी की बहन है, ये डी की बहन है, तो डी की बहन हो गई सी, डी की बहन हो गई, ठीक है, सी डी की बहन हो गई। ये सब ये इनका पिता है तो प्लस में हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा। और डी नहीं पता कैसा है, लिखा है डी बी का बेटा है, डी बी का बेटा है, सवाल यही करा है ना, फिर से पढ़िएगा। ए सी का पिता है, तो आपने ए जो है सी का पिता कर दिया, सी है। कह रहा है कि डी बी का बेटा है, डी जो है बी का बेटा है, और ई ए का भाई है, ठीक है, ए का भाई हो गया ई। यदि सी डी की बहन है, ठीक है, तो बी का ई से क्या रिश्ता है। और यहाँ पर क्या रखा है कि डी जो है, ये क्या रखा है कि डी जो है बी का बेटा है, तो बी का बेटा है तो बी होगा, ठीक है, बी का बेटा, ठीक है, तो बी का बेटा हो गया, ठीक है, डी। तो आपसे कहा गया है कि बी का ई से क्या रिश्ता है, कि बी जो है बी का और ई से और क्या रिश्ता है, आपसे सवाल यही करा है ना। अब देखिए यहाँ पर बात समझने वाली है और आप लोग यहाँ पर समझिएगा अच्छी तरीके से। सवाल यहाँ पर समझने वाली बात ये हो रही है कि देखिए ये दोनों क्या है, भाई बहन हैं, ठीक है, सी और डी, ठीक है, सी और डी भाई बहन है, और सी का पिता है ए, यहाँ पर देखिए सी का पिता है, और बी का बेटा यहाँ पर कौन है, बी का बेटा है डी। तो अगर ये बेटा है तो बी की बेटी है सी, तो ये आपस में दोनों कौन हो गए आप बताइएगा, ये दोनों आपस में कौन हो गए, ये दोनों हो गए पति पत्नी। बात को समझिए, ए और बी आपस में पति पत्नी हो गए, और बी का ई से क्या रिश्ता है, तो बी और ई में क्या रिश्ता आपसे पूछा गया, इनका रिश्ता क्या है, तो ये कौन होगा इसका, देखिए बेटी नहीं, देवर नहीं, आपसे कहा बी का ई से क्या रिश्ता है, कि बी जो है वो ई का कौन है, तो बी ई का देवर नहीं है, बी जो है वो ई की भाभी, ठीक है, भाभी यहाँ पर होगा, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी वाला राइट आंसर होगा, ठीक है, भाभी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। आगे देखिए, इसके बाद सवाल नंबर बीस यहाँ पर देखिएगा, सवाल करा है नमिता पश्चिम की ओर चौदह मीटर चलती है, तो पश्चिम की ओर का मतलब इस तरफ चलेगी, कितना चली, चौदह मीटर चली, चौदह लिख लिया, ठीक है। आगे देखिए, फिर वह दाएं ओर मुड़कर, अब दाएं किधर होगा, तो दाएं होगा ऊपर की तरफ, और चौदह चलती है, चौदह चल गई यहाँ पर पे, यहाँ तक हो गया, ठीक, यहाँ तक। आगे देखिए, फिर अपने बाएं ओर मुड़कर, अब यहाँ से मुड़ेगी बाएँ, तो बाएँ किधर होगा, तो बाएँ होगा इस साइड में, और बाएँ मुड़कर कितना चलती है, दस चलती है, दस, तो दस चली गई यहाँ पर, ये भी खत्म। पुनः अपने बाएँ ओर मुड़कर, अब बाएँ मुड़ेगी और वह चौदह चलती है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मुड़ी, और यहाँ पर आगे ये हो गया चौदह। फिर आगे देखिए, बताएं कि उसके प्रारंभिक बिंदु वर्तमान स्थिति में अल्पतम दूरी कितनी है। उसका प्रारंभिक बिंदु ये वाला था और अल्पतम बिंदु आपका ये वाला है, इसके बीच की दूरी ये वाली आपको बतानी है। तो देखिए दस ये चौदह ये कितना हो गया, चौबीस, तो चौबीस मीटर आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग बात करेंगे प्रश्न नंबर इक्कीस के बारे में। तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे, दी गई वर्ण श्रृंखला में कुछ वर्ण लुप्त हैं, लुप्त वर्णों के सही क्रम को दिए गए विकल्पों में देखा है चुने। देखिए यहाँ पर अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले ऐसा सवाल लगाने के लिए आपको सबसे पहले काउंटिंग कर लेनी है, यहाँ पर कितने ए बी सी डी आपके लिखे हैं, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह बन रहे हैं, ठीक है, सत्रह बन रहे हैं आपके यहाँ। सत्रह में अगर आप चाहे तीन तीन के टुकड़े करना नहीं कर पाएंगे, आप चाहे चार चार के नहीं कर पाएंगे, पाँच पाँच के नहीं, किसी के नहीं कर पाएंगे। तो इसका मतलब ये होगा कि टुकड़े भी आपके होंगे और आपको यहाँ पर ये भी देखना पड़ेगा कि हो सकता है आपका कुछ बच भी जाए। जैसे हम मान लीजिए नॉर्मल भाषा में अगर हम लोग मान लीजिए तीन तीन कर रहे हैं, यहाँ से तीन तीन का ये अलग कर दिया मैंने, ठीक है, तीन का ये अलग कर दिया, तीन का ये अलग कर दिया, ये अलग कर लिया, ठीक है। इस तरीके से मैंने यहाँ पर क्या किया है, तीन तीन का अलग कर लिया मान लीजिए, इस तरीके से आप लोग अलग कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से आपके अलग हो जाएंगे, ठीक है। अब आपको यहाँ पर समझना है, तो देखिए आप इस वाली लाइन को देखेंगे, यहाँ पर आपका यहाँ पर है बी ए ए, ठीक है, बी ए ए आपका यहाँ पर लिखा हुआ है। और देखिए आप लोग, आपका यहाँ पर बीच में लिखा हुआ है, आपका यहाँ पर बीच में भी ए लिखा हुआ है। और, और आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर आपका लास्ट में ए, यहाँ पर लास्ट में, यहाँ पर आपका बीच में बी भी यहाँ पर डबल आ गया। इसका मतलब आपका लॉजिक कुछ इस तरीके से चलेगा कि आपका डबल ए भी आ सकता है कहीं पर और डबल बी भी आ सकता है कहीं पर। वो बस आपको समझने वाली बात है कहाँ पर आप डबल ए करेंगे, कहाँ पर आप डबल बी करेंगे और किस तरीके से आप इसको सेटल करेंगे। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर हम लोग। लेकिन हमें ये पता है कि हर खाना जितना आपका यहाँ बना हुआ है ना, तीन तीन बने मतलब तीन तीन के, तो सब में आपका बी भी आएगा और ए भी आएगा, ये तो क्लियर है। तो देखिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हम लोग। यहाँ पर अगर पहले वाले को उठाएंगे तो यहाँ पर भी ए आपका आएगा, यहाँ पर भी एक आएगा, और ए तो आपका डबल होगा नहीं, तो डबल नहीं होगा, इसके चक्कर में आपका यहाँ पर कौन सा आपका यहाँ पर ए वाला तो नहीं हो सकता है। बी वाले में आपका ए भी है, यहाँ पर आपने ए भर दिया, यहाँ पर आपने बी कर दिया, आगे लिखा ए बी तो यहाँ पर आपने ए कर दिया, यहाँ पर आपने बी कर दिया, आगे लिखा बी तो आपने बी कर दिया। अब आप देखिए आपका यहाँ पर हो गया ए ए बी, यहाँ पर एक ए ए बी हो गया, यहाँ पर बी ए ए हो गया, पहले ए ए बी हो गया, फिर बी ए ए हो गया, फिर बी ए ए यहाँ पर बी, यहाँ पर बी बी ए, यहाँ पर बी बी ए, यहाँ पर बी बी। दोस्तों इस तरीके से आपका यहाँ पर इतना बन रहा है और इसमें कोई खास लॉजिक अगर आप बात करें नहीं लग रहा है। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे यहाँ पर दो बार भी यहाँ पर है, फिर यहाँ पर डबल बार भी, तो यहाँ पर भी डबल बार भी है। लेकिन अगर यहाँ देखें तो आपका देखिए यहाँ पर डबल ए डबल है यहाँ पर भी, तो यहाँ पर ए भी है, तो ये नहीं बन रहा है, ठीक है। तो ये भी नहीं बनेगा दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। अगर ये भी नहीं बनेगा तो आपका ये भी गलत हो गया और ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी भी गलत हो गया। अब हमारे पास बच्चे के सी और डी, तो अब आप क्या करेंगे, अब आप किसी एक को उठाएगा, सी वाले को अगर हम उठाएंगे यहाँ से तो सी वाला दोस्तों देखिए आप लोग क्या बनेगा यहाँ पर, ये भी आप देखिएगा, बी तो लिखिए बी ए, फिर देखिए यहाँ पर बी ए तो बी ए और यहाँ पर बी, देखिए B A A B B A, फिर बी ए ए, फिर ए बी ए। यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये वाला लॉजिक आपका बिल्कुल बेकार हो गया, तो ये भी नहीं चाहिए हमें, तो ये भी मेरा गलत हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि आपका जो यहाँ पर बनेगा ना, ये आपका डी वाला बनेगा। कैसे, देखिए बी ए ए, फिर बी ए यहाँ पर हो जाएगा, फिर यहाँ पर देखिए बी ए आपका लिखा हुआ है, फिर देखिए बी बी ए, फिर बी बी ए और बी बी आपका लिखा है, ठीक है, बी ए।
B A A, B A A और बी ए ए और बी बी ए यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा गलत कर दिया मैंने यहाँ पर लिखने के, देखिए B A B B A इस तरीके से आपका बनेगा, ठीक है। ठीक है, दो पहले दो बार बी, पहले बी ए फिर बी बी ए फिर बी ए फिर बी बी ए, ठीक है। तो इस तरीके से आपका बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, ठीक है। थोड़ा टाइम लग गया मुझे बताने में आपको, लेकिन अगर आप समझ गए होंगे तो आप लोग लगा सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। फिर इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर बताइएगा, यहाँ पर लिखा है दी गई कौन सी आकृति पशुओं, सब्जियों, आलू के बीच संबंध को दर्शाती है। तो यहाँ पर आप लोग फटाफट से बताइएगा कौन सी ऐसी आकृति संबंध को दर्शाती है। तो देखिए पशु, सब्जी, आलू। पशु अलग होता है, अलग कैटेगरी है, लेकिन सब्जी में आलू आता है। सब्जी के अंतर्गत आलू और पशु अलग है, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बन रहा है, ठीक है। पशु अलग है और सब्जी आलू आपके मिक्स होंगे, यहाँ पर सब्जी के अंतर्गत आपका आलू आ जाएगा, तो सी वाला यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे आप लोग यहाँ पर देखिएगा तेईस नंबर, मछली, गिल, मानव। देखिए मछली जो है वो सांस लेती है किससे? गिल। गिल मतलब क्या है? मतलब यहाँ पर है गलफड़े जो होते हैं मछली में, उनसे ये सांस लेती है, उसको गिल कहते हैं। ऐसे आपसे पूछा गया मानव सांस लेता है किससे? देखिए फेफड़ा, ठीक है, तो फेफड़ा होगा यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। मछली का जिस प्रकार से गिल से संबंध है उसी प्रकार से मानव का फेफड़ा संबंध होगा, ना कि नाक से, ठीक। कुछ बच्चे नाक करेंगे यहाँ पर, लेकिन ये नहीं होगा, ठीक है। मछली गिल और मानव फेफड़ा। आगे देखिए आप लोग यहाँ पर चौबीस नंबर को, यहाँ पर सवाल क्या कह रहा है, सवाल को समझिएगा और सवाल को समझने के बाद आप लोग इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। सवाल नंबर लिखेंगे चौबीस, इसका आंसर बता देंगे हमें कमेंट बॉक्स में। इसके बाद हम बात करेंगे प्रश्न नंबर पच्चीस के बारे में। देख लीजिए यहाँ पर, समझ लीजिएगा, बहुत अच्छा सवाल यहाँ पर लिखा हुआ है आपके लिए, एस यू एन और इसको लिखते क्या है, ए सी जे। आपको बताना है पी ए टी। तो देखिए आप लोग यहाँ पर एस आपका होता है उन्नीस पर, यू आपका दोस्तों कितने पर होता है, यू आपका होता है इक्कीस पर, एन होता है आपका चौदह पर। तो यहाँ पर हम देखेंगे, देखिएगा, और ई होता है पाँच पर, सी होता है तीन पर, जे होता है दस पर। देखिए नौ एक कितना हुआ दस, अगर जोड़ो इधर, ठीक है, दो एक कितना होगा तीन हो जाएगा यहाँ पर, और चार एक कितना पाँच। तो आप यहाँ पर देखें तो मैंने यहाँ पर देखिए पाँच वाला इधर आ गया, एस इधर आ गया, दस वाला इधर आ गया और तीन वाला इधर आ गया। तो बस वही लॉजिक यहाँ पर लगेगा। पी होता है सोलह पर, ए, ठीक है, देखिए सोलह लिखता है यहाँ पर, सोलह यहाँ पर होता है, ए होता है एक पर, टी होता है बीस पर। जब आप इसको जोड़ के लिखेंगे ना तो आपका ये हो जाएगा सात, ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा दो, और इधर इधर लिखेंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो दो पर आपका क्या हो जाएगा बी, एक पर आपका क्या हो जाएगा ए, सात पर क्या आपका हो जाएगा, सात पर क्या हो जाएगा जी। तो बी ए जी आपका दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर होगा और ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बन जाएगा, ठीक है।
यहाँ पर आप लोग देखिएगा छब्बीस नंबर सवाल, और ये सवाल दोस्तों आप लोग बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इस आकृति को आपको पूरा करना है, तो पूरा करने के लिए आप क्या करेंगे, आप लोग यहाँ से इसको पूरा करेंगे इस तरीके से। तो पहली बात दोस्तों यहाँ पर ये हुई कि इस तरीके से आपका यहाँ पर पूरा हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से बनेगा, और एक लाइन आपकी बनेगी इस तरीके से आपकी लाइनें बनेगी। तो इस टाइप से आपको कहाँ पर दिख रहा है, सिर्फ आपको यहाँ पर दिख रहा है ना डी वाले में, तो आपका यहाँ पर डी वाला बन जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों यहाँ पर डी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग बात करते हैं प्रश्न नंबर सत्ताईस के बारे में। यहाँ पर आप देखिएगा, तो यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर आपका कौन सा लॉजिक लगेगा। तो आप देखिएगा जिस तरीके से यहाँ से आपका यहाँ पर आया उस तरीके से आपका यहाँ से यहाँ पर आएगा। तो पहले इसके बारे में बात करते हैं। आपकी एक लाइन इस तरीके से थी, आपका एक इस तरीके से था। देखिए ये दोनों आपके घूम रहे हैं, ठीक है, और नब्बे डिग्री पे अगर इसे घुमाएंगे, ठीक है, क्या करेंगे, देखिए पहली लाइन आपकी ऐसी है, और जब आप लोग इसको घुमाएंगे नब्बे पर तो आपकी लाइन हो जाएगी इस तरीके से, और दूसरी आपकी लाइन इस तरीके से, आप जब इसको घुमाएंगे नब्बे पर तो आपको हो जाएगा इस तरीके से। तो इसी तरीके से आपका यहाँ पर बन रहा है ये वाला। तो ऐसे ही आप इसको घुमाएंगे जब, तो देखिएगा ये वाली लाइन जो आपकी है ये वाली बन जाएगी इस तरीके से हो जाएगी, और जो उसके लगी वो आपकी इस तरीके से हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपका बनेगा, आपको ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए में दिख रहा है, ठीक है, तो इसके लिए आपका ए वाला राइट आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देखिएगा सवाल नंबर आपके लिए आ चुका अट्ठाईस नंबर, और दर्पण बताना आपको दर्पण में देखने पर कैसा दिखाई देगा। तो देखिए यहाँ पर आपको ये पता है कि ये वाला तीर जो आपका है ये वाला किधर जाएगा, ये वाला दोस्तों आपका है ये आ जाएगा उधर के लिए, तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। बात करेंगे इनमें से ये जो आपके पास बचे हुए हैं, ठीक है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखिए ये वाला ठीक एक साथ है तो इसलिए नहीं होगा। जो आपके दो बचे हुए हैं शेष, उनमें आप देखेंगे तो आपको दोनों में ये दिख रहा है, ये भी सही बिल्कुल सही है। आपके गोले हैं ये भी दोनों में आपको दिख रहे हैं, और नीचे जो सिस्टम वो भी आपको बिल्कुल सेम दिख रहा है। तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए इस वाले को आप देखेंगे, इस वाले को, इसका दर्पण जो बनेगा वो आपका इस तरीके से बनेगा यहाँ पर, और जो आपका ब्लैक वाला पार्ट है वो इस तरफ वाला होगा, इस तरफ वाला। अब देखिए कहाँ पर आपको दिख रहा है, डी वाले में दिख रहा है, डी वाले में, तो आपका डी वाला बनेगा, ठीक है। अट्ठाईस नंबर का आपका डी वाला यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप फटाफट से यहाँ पर देख लीजिएगा, और आप लोग इसका आंसर हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कौन सा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों यहाँ पर आ चुका है, इसको आप फटाफट से देखिएगा। सवाल में यहाँ पर क्या लॉजिक लगा है क्या नहीं लगा है, इसको आपको समझना है। देखिएगा यहाँ पर आप क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ पर, यहाँ से यहाँ पर, तो यहाँ से यहाँ पर आएगा तो कैसा दिखेगा। इसके अंदर आप देखेंगे तो आपका एक कटका सा लगा है, इसके अंदर दो, इसके अंदर तीन, तो इसके अंदर लगेंगे चार। चार आपको कहाँ पर दिखेगा, यहाँ पर भी हैं और यहाँ पर भी हैं, तो ये दो नहीं होंगे आपके। फिर हम बात करेंगे इसके बाहर, देखिए यहाँ पर आपके पड़ते हैं तीन, यहाँ पर आपके दो, ठीक है, दो बार बाउंड्री, यहाँ पर आपकी एक बार बाउंड्री है, यहाँ पर आपकी जीरो बार बाउंड्री होगी, और जीरो का मतलब ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर तीन वाला होगा, ठीक है, तीन वाला दोस्तों आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आपका यहाँ पर जो है बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को आप लोग लाइक करिएगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।